नमस्कार दोसोर आपको और जो आपको एस्वागत है और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं यहां पे रियल्मी के 6 शीरीज रियल्मी यूटू और साथ में आस्क मदफ के एपिसोड 15 के बाड़े में यहां पर रियल्मी 6 शीरीज वो इंडिया के अंदर बहुत जल्द लॉफट होने वाला है क्योंकि यार वाइन साथ चुगा है अब सबसे बात करते बीए एए सार्टिविकेशन की दो जो डिस्ट होच आई है यह तिनो डिवाइस बीएस बीकेशन पर लिस्ट अब बात कर अंगर हम वाइए सार्टिविकेशन आप जो Realme 6 है बोले तो RMX2001 यह Wi-Fi सर्टिफिकेशन पे लिस्ट हो चुका है MT6785T वाले प्रोसेसर के साथ में अब यह जो MT6785T है यह है Mediatek का Helio G90T वाला प्रोसेसर अब यह Realme 6 में Mediatek Helio G90T अब जो नंबर वाली सिरीज होती है Realme का वो तो 10,000 के नीचे ही आता है मुझे नहीं पता है Realme 6 जो है वो 10,000 के रेंज में Helio G90T कैसे देगा अगर C3 में G70 आ सकता है तो 6 में G90T आई सकता है देखते हैं क्या होता है जो भी होगा आपको मैं ज़रूर से बता दूगा और साथ में Realme 6 प्रो है वो भी Wi-Fi सार्टिविकेशन पर आ चुका है RM2061 वाले मोडल नंबर के साथ में लेकिन इसका प्रोसेसर मुझे नहीं पता चांसे से कि इसमें Snapdragon 730G वाला प्रोसेसर होगा लेकिन नहीं पता यार कुछ भी हो सकता है अगर रियल्मी 6 में हमें G90T वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है तो समझ जाओ कि 6 प्रो में इससे बेटरी प्रोसेसर में मिलेगा मुझे नहीं पता है जब भी आएगा उसके बाद मैं आपका बता हूं को और साथ में जो RMX2081 और RMX2086 यह भी BIA सार्टिफिकेशन पर लिस्ट हो चुका है और चांसे से कि यह रियल्मी U2 हो सकता है अब रियल्मी U2 कब लॉंच होगा वह तो नहीं पता है में जून के आसपास रियल्मी U2 लॉंच हो जाएगा तो यहां पर तो मैंने आपको सारे के सारे स्मार्ट फोन के बारे में तो बता दिया अब बात आती है आसक मादफ एपिसोड 15 का तो यह बहुत ही जल्द आने वाला है आपको आगया आने वाले एक दो हफते के अंदर मिले जाएगा यह पिसोड ओफिशल चैनल पे और इस बार यह लिए आज लिए नेयुकर करके होने वाला है मतलब इस अपिसोड में अपर कंभे के तरफ से काफी सारे इंपर्मेशन मिलेगा और साहट में रियल्मी के तरफ से भी काफी सारे इंपरीया मिल जाएगा तो इसे आएगा असमा दब एप्विसोर 15 उसका जो हिंदी वर्जिन है वह आपको आपको अविएसली इधर मिली जाएगा तो इतने दोस्त वीडियो को अंदर आगा आपको यह वीडियो पसंद आए विडियो को लाइक कर दीजिए अगर अपने दोस्तों के शाहत शेहर कर हुआ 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 है अएगा झाल हुआ हुआ है झाल झाल